Hello everyone once again आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ pocket novel की स्टोरी review जिसका नाम है zindagi ek kasauti. इसकी ऑथर हैं मिस्ट्री गर्ल। इस स्टोरी का टाइटल है गौरी 18 साल की लड़की उत्तर प्रदेश मथुरा में रहती है, बहुत ही सुंदर, सुशील, किसी से कुछ न कहने वाली और अपने अंदर अनेक दुख छुपाए, अगर कुछ ठान ले तो पीछे नहीं हटने वाली। क्या होगा जब वो टकराएगी जाने माने बिजनेस टाइकून रुद्राक्ष शुक्ला से, जिन्होंने 24 साल की उम्र में बहुत कुछ हासिल कर लिया और अपनी और अपने पापा की कंपनी को बहुत बड़े मुकाम पर पहुंचा दिया। उस एक रात क्या हुआ दोनों के बीच, जिसके बाद गौरी हमेशा के लिए अपने परिवार वालों से दूर हो गई और रुद्राक्ष से नफरत करने लगी। क्या होगा जब ये दोनों एक साल बाद आमने सामने आएंगे? इस स्टोरी की बात करें तो इस स्टोरी में वही वन नाइट स्टैंड वाला सीन है। रुद्राक्ष की ड्रिंक में कोई कोई नशीली दवा मिला देता है, जिससे वो गौरी के कमरे में पहुंच जाता है और गौरी की ज़िंदगी बदल जाती है। रुद्राक्ष उसे वहीं छोड़कर चला जाता है एंड ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती एंड हर स्टोरी में यही होता है एंड uh, मतलब देखना भी नहीं चाहते एक दूसरे से, ये वो वाली फीलिंग रहती है। एंड वो uh, घर पहुंच uh, जो हमारी हीरोइन है गौरी, वो घर पहुंचती हैं, वो बहुत मायूस रहने लगती हैं। फिर उसके घर वालों को पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट हैं, तो वो उसकी बात सुने बिना ही उसका मतलब कोई भी बात नहीं सुनते कि उसके साथ क्या हुआ है एंड जो भी है। एंड गौरी का जो परिवार है वो उसे घर से बाहर निकाल देता है एंड वो बुरी तरह से टूट जाती है एंड सब कुछ छोड़ छाड़ के मुंबई आ जाती है, जहाँ उसकी मुलाकात होती है सिया से, जो उसे अपनी बहन की तरह प्यार करती है एंड उसकी जो फैमिली है सिया की, वो भी आ, हमारी जो गौरी है उसका बहुत ख्याल रखती हैं। सिया का हर कदम पर साथ देते हैं आ, उसके जो घर वाले हैं। एंड फिर एक साल बाद गौरी और रुद्राक्ष का आमना सामना होता है। एंड इसमें जो मुझे जो गौरी का परिवार है उसने मतलब बिल्कुल भी कुछ नहीं सुना। हाँ मतलब मानते हैं अगर आ, आपके घर की लड़की के साथ ऐसा कुछ हो तो कोई कुछ नहीं सुनना चाहेगा, लेकिन वो ऐसी शांत रहने वाली लड़की है एंड उसके साथ कुछ तो हुआ होगा जब ये सब मतलब फिर भी उनने कुछ भी नहीं सुना और उसको घर से बाहर निकाल दिया। ये थोड़ी मुझे अलग लगा। एंड एक साल बाद इनकी फिर से मुलाकात होती है एंड हमें इस स्टोरी में पता चलता है कि जो रुद्राक्ष है वो गौरी को उसी दिन से ढूंढ रहा है एंड हाँ गौरी चली जाती है, उसके बाद रुद्राक्ष आता है, उसे ढूंढता है, बहुत ढूंढता है, लेकिन वो मिलती नहीं है कहीं भी। एंड रुद्राक्ष गौरी से इतने सालों से प्यार करता आ रहा है। बात मुझे थोड़ी हज़म नहीं हुई, मतलब स्टोरी में बताया गया है जैसे ऑथर की मतलब ऑथर को ठीक लगे। एंड रुद्राक्ष का अपने बच्चों के बारे में पता चलता है और वो गौरी को अपने बच्चों को अपनी लाइफ में लाने के लिए क्या क्या पापड़ बेलेगा, ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मुझे ये स्टोरी simple सी लगी, सब कुछ अच्छा जा रहा है। अब देखना है कि गौरी रुद्राक्ष को माफ़ करेगी या नहीं। एंड इस स्टोरी में बिजनेस राइवल्स भी आएंगे आगे जाके और गौरी के परिवार वालों को मतलब जो भी है वो उनको जब पता चलेगा बच्चों के बारे में तो क्या रिएक्ट होगा, ये सब देखना अभी बाकी है। एंड स्टोरी अच्छी है, आप इस स्टोरी को देख सक, पढ़ सकते हैं। Thank you for watching.